महाशिवरात्रि का व्रत कैसे करें, जानिए उपवास के नियम, पूजा विधि और खास उपाय। महाशिवरात्रि के दिन रात्रि पूजा का महत्व है। इस दिन रात्रि के एक पहर या चारों पहर में पूजा अर्चना की जा सकती है। सूर्यास्त के बाद का समय और सूर्य उदय से पहले का समय को पहर कहते हैं। शिवजी के भक्तों के लिए महाशिवरात्रि का दिन खास होता है। इस दिन भक्त शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं और विधि विधान से महादेव की पूजा करते हैं। महाशिवरात्रि पर रुद्राभिषेक करना बहुत शुभ होता है। इस वर्ष 8 मार्च को महाशिवरात्रि का व्रत रखा जाएगा। धार्मिक मान्यता के अनुसार भोलेनाथ की आराधना इस दिन करना फलदायी मानी जाती है। महाशिवरात्रि व्रत के नियम। महाशिवरात्रि के दिन एक समय का फलाहार करना चाहिए। इस व्रत में सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। व्रत में सिंघाड़े का हलवा, कुटू, साबूदाना, फल और आलू का सेवन किया जा सकता है। व्रत में गेहूं, चावल और साबुत अनाज से बनी चीजें नहीं खाना चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर भांग, धतूरा, गन्ने का रस, बेर और चंदन चढ़ाना चाहिए। महाशिवरात्रि के व्रत में ये चीजें न खाएं। लहसुन और प्याज का सेवन नहीं करना चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन सफेद नमक नहीं खाना चाहिए। व्रत में मांस और मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। महाशिवरात्रि व्रत की पूजा विधि। लोटे में पानी या कच्चा दूध, आकर, धतूरा और अक्षत आदि शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र या ओम नमः शिवाय का जाप करें। इस दिन रात्रि जागरण का विधान है। महाशिवरात्रि पर करें ये खास उपाय। महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग के पास देसी घी का दीपक जलाएं। इस उपाय से धन से जुड़ी समस्या दूर होती है। मान्यता है कि कुबेर देवता ने रात्रि में शिवलिंग के पास दीपक जलाया था। महाशिवरात्रि के दिन घर पर छोटा सा शिवलिंग लेकर आए, विधि विधान से पूजा कर स्थापित करें। ऐसा करने से दरिद्रता दूर होती है। महाशिवरात्रि के दिन ओम नमः शिवाय का कम से कम 108 बार जाप करें। इससे तमाम समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। शिवरात्रि पर हनुमान चालीसा का पाठ करना भी बेहद शुभ होता है। इस दिन जरूरतमंद को अनाज या धन का दान करना लाभकारी माना जाता है।